तो सबसे पहले आप सभी को नमस्ते, सभी को राम राम, और आप सभी जो है स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और बेहतर होंगे। आपका जो भी टारगेट है, जो भी आपका एग्जाम है, जिस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, उस एग्जाम की बेहतर तैयारी आप कर रहे होंगे, मैं उम्मीद करता हूं। जी हां दोस्तों, आप सभी को सबसे पहले तो विदित होगा ही कि जो हमारा सेशन है यहां से कौन सा आज स्टार्ट होने जा रहा है, और जो लगातार जुड़े हुए हैं उन सभी को तो पता होगा। सिक्सटीन्थ सेशन हमने कंप्लीट कर लिए हैं और आज हमारा जो है सेवनटीथ सेशन यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है। जो साथी पीछे वाली सेशन नहीं देख सके हैं तो वो जरूर देख लीजिएगा। और आज हम यहां से जो हमारे 16 सेशन में 800 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं और ये आज 801 से लेकर 850 तक क्वेश्चन हम करेंगे। आप सभी को विदित होगा ये बेस्ट 1000 प्लस क्वेश्चन सीरीज जो है, इसमें भारत के किसी भी डिपार्टमेंट में, भारत में होने वाली कोई भी गवर्नमेंट ड्राइवर की जो वैकेंसी है उसके लिए ये जो 1000 क्वेश्चन है ये आपके लिए रामबाण साबित होंगे और इससे बाहर आपके कुछ भी नहीं जाएगा, इतना मैं वादा आपको कर सकता हूं। अगर आप इन 1000 क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं, सही तरीके से समझ लेते हैं, फिर आपको ज्यादा घबराने की आवश्यकता नहीं है। आप यहां पे ऑलमोस्ट 90-95% क्वेश्चंस है आपको इन प्रश्नों से या मेरे द्वारा बताए गए फैक्ट के माध्यम से आपको मिल जाएंगे, तो आप जरूर इसको एक बार ढंग से देख लीजिएगा। किसी भी ड्राइवर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, हमारा all India driver exam all in one pack चल रहा है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। और उत्तराखंड ड्राइवर भर्ती, वाहन चालक भर्ती के लिए स्पेशली हमारा एक नया कोर्स लॉन्च हो चुका है, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की। कोई भी समस्या, किसी भी क्वेश्चन पे आपके पास में कोई भी डाउट है तो राज सर हमेशा व्हाट्सएप पे आपको रिप्लाई देते हैं, देते रहेंगे। आप अपना जो क्वेश्चन है, डाउट है, आप हमें व्हाट्सएप पर सेंड कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की। सबसे पहले प्रश्न की ओर हम आप सभी को लिए चलते हैं। आज का पहला प्रश्न और वैसे 801 नंबर का प्रश्न हमारे सामने आ चुका है। जब लोरियां भरी जाती है, प्रश्न नंबर 8 है, व्हेन लोरीज आर लोडेड, जब लोरियां भरी जाती है, यानी कि लोरियां का मतलब है जो बंडल होते हैं, जो मतलब कि माल वाहन ट्रकों में माल लादा जाता है, उसकी बात हो रही है। तो भार को 30 सेंटीमीटर के भीतर दोनों तरफ प्रक्षेपित किया जा सकता है, यानी 30-30 सेंटीमीटर दोनों साइड बाहर निकाला जा सकता है। इसका मतलब यह है बाहर दोनों तरफ प्रक्षेपित नहीं होगा। बाहर को 50 सेंटीमीटर के भीतर दोनों तरफ प्रक्षेपित किया जा सकता है, एल एफ अबव, यानी कोई गाड़ी है, माना कि ये ट्रक है, अब इस ट्रक में जो आप सभी को पता है यहां पर जो माल ला देंगे ये दोनों साइड बाहर निकालने के संबंध में बात हो रही है, तो आप अपने माल को बाहर नहीं निकाल सकते। ये माना कि किसी गाड़ी का फ्रंट है, क्या है, फ्रंट है, और ये रियर एंड है, तो आप केवल रियर एंड जो है यहां पर 1 मीटर तक मैक्सिमम जो अपना सामान बाहर की ओर लटका सकते हैं, वो भी स्पेशली सुरक्षित सेफ्टी फीचर के साथ में। बाकी आप साइडों में 30 सेंटीमीटर तो क्या आप बाहर गाड़ी से जो आपका माल है उसको बाहर नहीं निकाल सकते आप गाड़ी की चौड़ाई से ज्यादा, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर यहां पे कौन सा सही हो जाएगा, बाहर दोनों तरफ प्रक्षेपित नहीं होगा, option number B right answer हो जाएगा। The load shall not project on both sides.
Maximum length of load that can be projected from the rear part of a goods carriage. मालगाड़ी के पिछले हिस्से से प्रक्षेपित की जा सकने वाली भार की अधिकतम लंबाई। यहां पर मैंने अभी आपको बताया था कि एक मीटर जो है रियर एंड में, रियर एंड में हम क्या कर सकते हैं, माल को बाहर निकाल सकते हैं, माल बाहर हो सकता है। तो इस एक मीटर को आप सभी को पता है सेंटीमीटर में बदलना है तो 100 सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। एमएम में पूछे तो 1000 एमएम हो जाएगा। ये तीनों वैल्यू आपको याद रखनी है, भी तीनों पूछी जाती है। तो option number B right answer हो जाएगा। समझ में आ गया ना? किस किस को आ गया? जिसको समझ में आ गया ये चीज, अब आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। Maximum permissible speed of heavy motor vehicles in the cities, city में, शहरों में भारी मोटर वाहनों की अधिकतम अनुमेय जो गति होती है वो क्या होती है? इसके संबंध में मैं आपको एक चीज दिखाना चाहूंगा। आप सभी को स्पीड का जो लिमिट का जो रूल है वो आप सभी को पता होगा, मैं उम्मीद करता हूं आपने देख लिया होगा, पढ़ लिया होगा। नहीं पढ़ा है तो मैं आप सभी को एक पीडीएफ अभी खोल के दिखा देता हूं जो कि लेटेस्ट स्पीड का रूल है। ये आप देख पा रहे हैं यहां पे। तो यहां पर आप क्या देख पा रहे हैं, यहां पे आप देख पा रहे हैं, थोड़ा सा मैं कलर इसका चेंज कर देता हूं क्योंकि नई पीडीएफ ओपन हुई तो सेटिंग चेंज करनी पड़ेगी, ठीक है। तो यहां पर सभी मालवाहक, ट्रक का मतलब है यहां पे ट्रक आ जाते हैं भी सभी, इनकी जो मैक्सिमम स्पीड है 80 आपके एक्सप्रेसवे पे और राष्ट्रीय राजमार्ग पर रहेगी। शहरी क्षेत्रों में 60 है और अन्य मार्गों पर भी 60 की स्पीड यहां पे रहने वाली है। तो यहां पर आप लोग देख पा रहे होंगे कि यहां पर पूछा है कि भी शहरों के भीतर, तो शहरों के भीतर कितनी हो जाएगी, 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार आपकी जो है एचएमवी, एचएमवी मालवाहक या ट्रकों की बात हो रही है, ठीक है। तो यहां पर इनकी गति हो जाएगी। आप इस स्पीड के लिमिट वाली इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार, ठीक है। इसमें सभी व्हीकल्स, सभी कंडीशंस आ चुकी है भाई, आप सभी को विदित होगा। स्पीड की लिमिट, स्पीड की लिमिट है जो इसको लेके मोटर व्हीकल एक्ट की जो धारा 112 इसमें उल्लेख किया गया है, उल्लंघन करने पर धारा 183 लागू होती है, आपका डीएल सस्पेंड भी हो सकता है। हर व्हीकल के लिए अलग-अलग स्पीड दी गई है। साथ ही मैं बताना चाहूंगा यहां पर जो है स्पीड के लिए जो बड़ी गाड़ियां होती है उनमें स्पीड गवर्नर लगा रहता है। Speed governor, G O V A R N E R, speed governor होता है जो ये कहता है कि आपकी गाड़ी 80 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ज्यादा नहीं चल पाएगी। ये स्पेशली स्पीड गवर्नर जो होता है कौन से व्हीकल में जो लगाया जाता है या जिसमें स्पीड गवर्नर लगा रहता है वो कौन सा व्हीकल कहलाता है, उसका नाम आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि उस व्हीकल का क्या नाम होगा जिसमें स्पीड गवर्नर लगा होता है। कई बार प्रश्न ये पूछा जा चुका है, ठीक है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। Maximum distance allowed between towing and towed vehicle, यानी कि एक तो व्हीकल है माना कि ये, ये तो है टॉव, टॉड यानी जिसको जोड़ा गया है, एक है टोविंग जो इस खराब व्हीकल को खींच रहा है, इन दोनों के बीच में जो है मैक्सिमम डिस्टेंस हो सकती है वो 5 मीटर हो सकती है। Option number B right answer हो जाएगा। ठीक है, अब मैक्सिमम स्पीड आप बता दें कमेंट सेक्शन में तुरंत, मैक्सिमम स्पीड क्या हो सकती है एक टोविंग और टॉड व्हीकल दोनों की जो है रोड पर चलते समय मैक्सिमम स्पीड का जवाब आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। Maximum permissible speed of a motor vehicle, motorcycle in cities, शहरों में मोटरसाइकिल की अधिकतम अनुमेय गति क्या होगी? अब मोटरसाइकिल का देख लो भाई, चार पहिया साइकिल या मोटरसाइकिल का शहरों में 60 किलोमीटर की बता रखी है देखो, है ना, तो यहाँ पे option number D right answer हो जाएगा, है ना। ये देखो कितना काम का है ये जो मैंने आपको अभी एक पीडीएफ बताया है। You are driving on a two lane street, vehicle in front of you is moving very slowly and the road ahead is clear for overtaking you should. यानी कि आप दो लेन वाली सड़क पर गाड़ी चला रहे हैं, आपके सामने वाला वाहन बहुत धीमी गति से चल रहा है और ओवरटेक करने के लिए आगे का रास्ता साफ है, तो आपको क्या करना चाहिए? वाहन को बाईं ओर से गुजारे, वाहन को दाईं ओर से गुजारे। यदि वाहन दाहिनी लेन में है तो आप वाहन को बाईं ओर से गुजार सकते हैं। बी एंड सी आप सभी को पता होगा। यदि ये पहली बात तो, पहली बात तो आप जो है राइट साइड से ओवरटेक करते हैं, पहला तो ए तो गलत ही हो जाएगा, बी ठीक है, यानी कि राइट साइड से ओवरटेकिंग करते हैं अगर सामने का व्हीकल धीरे चल रहा है, रोड क्लियर है, ओवरटेकिंग करने के लिए अगर सुरक्षित जगह है, है ना, तो यहाँ पे लिखा है देखो ओवरटेक करने के लिए आगे का रास्ता साफ है, तो आप ओवरटेक राइट साइड से कर सकते हैं। लेकिन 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 ओवरटेकिंग जो रूल है इसका एक अपवाद है, और वो ये है, यदि वाहन दाहिनी लेन में है, कौन सा जो आगे चल रहा है, तो आप वाहन को बाईं ओर से भी गुजार सकते हैं, यानी आप ओवरटेक किस साइड से करते हैं, ध्यान से समझ लेना इस बात को, ओवरटेक करते हैं राइट साइड से, राइट साइड से, लेकिन आप चल रहे हैं दो लेन वाली सड़क पर और जो आपके सामने आगे व्हीकल चल रहा है वो चल रहा है राइट लेन में, फिर आप उसको राइट लेन के राइट से कहां से क्रॉस करेंगे, नहीं कर सकते ना, फिर आप उसको लेफ्ट लेन से क्रॉस कर सकते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन सी भी सही है, तो डी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। मैक्सिमम, अब एक चीज आप ये बता दीजिए कि अगर आप गलत तरीके से ओवरटेकिंग करते हैं, गलत साइड से ओवरटेकिंग करते हैं, तो इसके लिए आपके खिलाफ कौन सी धारा जुर्माना लगता है, ये कमेंट सेक्शन में आप छाप दीजिए। अगले प्रश्न पे चलते हैं। Maximum speed permitted for vehicle towing another vehicle, किसी अन्य वाहन को खींचने वाले वाहनों के लिए अधिकतम गति की अनुमति। मैक्सिमम स्पीड पूछिए भाई, मैक्सिमम स्पीड पूछिए, वो किस मामले में, टॉड व्हीकल के लिए, यानी किसी व्हीकल को आपने खराब व्हीकल को आप खींच कर ले जा रहे हैं, टॉड व्हीकल, यानी कि आप खराब व्हीकल को खींच कर ले जा रहे हैं, तो मैक्सिमम स्पीड हो सकती है कितनी, आपको दो ऑप्शन मिल सकते हैं, 24 या 25। तो प्राथमिकता 24 को देनी है, 24 नहीं तो 25 को देनी है। तो यहाँ पे 24 है तो option number B right answer हो जाएगा। अभी मैंने यही पूछा था पिछले प्रश्न में कि अगर दो व्हीकल हैं जिनको आपस में जोड़कर चलाया जा रहा है तो मैक्सिमम स्पीड क्या होगी। देखो कोई माना कि कोई मार्च चल रहा है, कोई पुलिस, पुलिस मार्च कर रही है, कोई सेना जा रही है, है ना, कोई जानवर का आप वहन कर रहे हैं गाड़ी में डाल के, टोड व्हीकल, आप कोई व्हीकल को टो करके ले जा रहे हैं, वर्क ऑन रोड, रोड पर काम चल रहा है, है ना, ऐसी स्थितियों में आपकी गाड़ी की जो स्पीड होती है वो 24 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ज्यादा नहीं हो सकती। ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं। ऐसी परिस्थितियाँ जिनमें मोटरसाइकिल 80 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलाई जा सकती है, किन परिस्थिति में चलाई जा सकती है? चलो स्पीड का लिमिट का रूल देख लेते हैं। यह देखो यहाँ पे मैक्सिमम स्पीड एक्सप्रेसवे पे और राष्ट्रीय राजमार्ग पर 80 किलोमीटर है। प्रश्न क्या पूछा है, 80 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलाई जा सकती है, ऐसी परिस्थितियाँ जिनमें मोटरसाइकिल 80 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलाई जा सकती है, रात्रि के समय, दिन के समय, किसी भी परिस्थिति में नहीं। अब देखो यहाँ पे आएगा 80 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से अधिक गति पर, अधिक गति पर आप प्रश्न को ऐसा समझे, क्योंकि ये प्रश्न अधिक गति पर, क्योंकि ये जो प्रश्न है ना ये काफी पुराना प्रश्न 2015-16 का क्वेश्चन है, इसलिए इसमें 80 किलोमीटर लिखा है। या फिर आप क्या करें, इसको आप 90 कर दें, है ना, क्योंकि वर्तमान समय में 2018 के बाद से जो मैक्सिमम जो स्पीड है ना मोटरसाइकिल की, उसको बढ़ाकर 80 कर दिया गया है, जो कि पहले कितनी थी, 60 थी, है ना, 60 थी, अब इसको 80 कर दिया गया है। तो अब आप इसको थोड़ा सा इस हिसाब से समझें, 80 तक आप चला सकते हैं, 80 से ज्यादा आप किसी भी परिस्थिति में नहीं चला सकते। आप 80 को 90 समझे भाई, इस 80 को आप 90 समझे, ठीक है ना, इसको आप 90 समझे। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलो अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न संख्या आपके सामने 809 है। थोड़ा सा मैं नोट डाउन कर लेता हूं जो, क्योंकि आगे के नोट्स में भी आपको ये दिक्कत करेगा। तो क्वेश्चन नंबर 808, 808 में थोड़ा सा करेक्शन करना है और एक 786 में भी करेक्शन था। आपको कोई भी क्वेश्चन अगर लगता है ना कभी कोई भी क्वेश्चन अगर गलत है तो उसमें सुधार की अपेक्षा है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि सर आप इस प्रश्न में थोड़ा सुधार कीजिए, है ना, तो ऐसे प्रश्नों में हम सुधार कर लेंगे। Maximum permitted weight that can be carried on a goods carriage, अधिकतम अनुमत वजन जो मालवाहक गाड़ी पर ले जाया जा सकता है। नो लिमिट, कोई सीमा नहीं। अलाउड एज पर परमिट 10 टन 12 टन। आप सभी को पता है ट्रक जो होते हैं छोटे बड़े हो सकते हैं, कैपेसिटी अलग अलग होती है सभी व्हीकल्स की, तो जितनी जो कैपेसिटी जिस व्हीकल के लिए परमिटेड है वही कैपेसिटी आप ले जा सकते हैं। तो option number B right answer हो जाएगा, अलाउड एज पर परमिट।
तो कोई भी जो व्हीकल होगा वो उतनी ही, उतना ही वजन वो ले जा सकता है जितना वजन उसको परमिट में उसको मतलब परमिशन मिली हुई है, तो उससे ज्यादा वो व्हीकल नहीं ले जा सकता। तो यहां पर option number allowed as per permit आपका हो जाएगा। The minimum fine for overloading in goods carriage, मालगाड़ी में क्षमता से अधिक सामान लादने पर न्यूनतम जुर्माना। आप सभी को विदित होगा मोटर व्हीकल एक्ट की जो धारा एक सौ चौरानवे है वो ओवरलोडिंग के बारे में कहती है, ओवरलोड, ओवरलोड, ठीक है। अब ये क्या कहती है, अगर ओवरलोड कर लिया तो आपका बीस हजार का तो जुर्माना हम सीधा ले लेंगे, प्लस दो हजार मतलब जितना प्रति अतिरिक्त टन, प्रति अतिरिक्त टन आपका जुर्माना लगेगा, ठीक है। साथ ही दोस्तों माल एक्स्ट्रा जो माल है माल उतारना पड़ेगा, माल उतारना पड़ेगा, एक्स्ट्रा जो माल है ना जो लोड की लिमिट से उसको नीचे उतारना पड़ेगा, यानी कि बीस हजार आर एस एंड दो हजार एवरी एक्स्ट्रा टन, ठीक है। Option number D right answer हो जाएगा। प्रश्न संख्या आठ सौ ग्यारह, शैक्षणिक संस्थान के पास ऑटो रिक्शा की अधिकतम अनुमेय गति क्या हो सकती है? एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, एजुकेशन स्कूल माना की है, ठीक है। तो यहां पर आपकी गाड़ी की जो स्पीड है वो क्या हो सकती है? पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार मैक्सिमम स्पीड यहां पे हो सकती है। अगला प्रश्न, शैक्षणिक संस्थान के निकट हल्के मोटर वाहन की अधिकतम अनुमेय गति क्या हो सकती है? तो यह भी पच्चीस किलोमीटर हो सकती है। इसमें क्या था? इसमें था ऑटो रिक्शा, इसमें है हल्का मोटर वाहन। ये दोस्तों यहां पर रियल में ऐसे क्वेश्चन है जो जहां से एग्जाम में सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। ऑटो रिक्शा की अधिकतम अनुमेय गति, ऑटो रिक्शा जो होता है वो मैक्सिमम जो है कितनी स्पीड पर चल सकता है ये आपको बताना है। आप सभी को पता होगा अभी मैंने आपको स्पीड का लिमिट दिखाया था, स्पीड लिमिट का रूल दिखाया था। ऑटो रिक्शा तीन पहिया वाहन मैक्सिमम स्पीड आप देख पा रहे हैं पचास किलोमीटर की है, ठीक है। तो यहां पर इसी के बारे में आपसे मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, थोड़ा सा, हाँ ठीक है। तो यहां पर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर पचास किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार यहां पे हो जाएगी, ऑप्शन नंबर एक। आप सभी को एक बात याद रखनी है, स्पीड लिमिट के बारे में पूछा जाता है कौन सी धारा है, तो एक सौ बारह है, कई बार प्रश्न आ चुका है। अपराध करेंगे आप, नियम तोड़ेंगे तो एक सौ तिरासी लागू होगा, और एक सौ तिरासी में एलएमवी और एचएमवी के लिए अलग अलग जुर्माना है। एलएमवी के लिए एक से दो हजार के बीच में और एचएमवी में दो से चार हजार के बीच में, है ना, ये आपको याद रखना है। Maximum permissible speed of a light motor vehicle, हल्के मोटर वाहन की अधिकतम अनुमेय गति क्या हो सकती है? तो यहां पर देखो साठ किलोमीटर पर आवर, साठ सत्तर, कोई लिमिट नहीं, सौ किलोमीटर प्रति घंटा। देखो जब तक आपको स्पेशली एक्सप्रेसवे का नहीं पूछे, एक्सप्रेसवे का नहीं पूछते हैं तो आप ऐसा समझे वो आपको नेशनल हाईवे का बताना है, एनएच का बताना है। क्या बताना है? थोड़ा सा मैं इसको इरेज कर देता हूं क्योंकि एक्स्ट्रा मैटर टाइप कर दिया हमने इसे।
आपको बताना है नेशनल हाईवे का, और आप सभी को पता है नेशनल हाईवे पे लंबी गाड़ी की मैक्सिमम स्पीड 100 किलोमीटर प्रति घंटा है। अब आप एक्सप्रेसवे को अपने आप में समझें, आप सबसे बड़ा जो राजमार्ग है उसको नेशनल हाईवे समझे, एक्सप्रेसवे एक स्पेशल कैटेगरी है। तो इसका जवाब जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इसको भी आप शो कर लें यहाँ पे, है ना, क्योंकि ये जो इधर वाला मैटर ना, ये हिंदी का मैटर है और ये इधर वाला इंग्लिश का है, तो इसे हिंदी वाले में तो करेक्शन कर दिया हमने, लेकिन इंग्लिश वाले में नहीं किया। तो मैं नोट डाउन कर लेता हूं, 814 में भी थोड़ा सा करेक्शन है, 814। कोई भी क्वेश्चन में अगर करेक्शन आप जैसे करना हो हमें तो हमें कर सकते हैं अभी। नेक्स्ट टाइम जब भी हम पढ़ेंगे तो इस टाइप की टाइपिकली एरर नहीं आएगी। तो आप सभी को आंसर का पता चल गया होगा। अब आप देख पा रहे हैं मैक्सिमम स्पीड आप देख लो यहाँ पे कार के लिए 100 किलोमीटर है। एक्सप्रेसवे को स्किप कर दो आप, मैक्सिमम स्पीड में एक्सप्रेसवे लागू नहीं होता। एक्सप्रेसवे जब पूछा जाए तभी आपको इसको ध्यान में रखना है, अदरवाइज आपको ये जो लिमिट है ना ये आपको याद रखनी है, ठीक है। तो हम फिर से नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। प्रश्न संख्या हमारे सामने जो है 815, अकॉर्डिंग टू सेक्शन 112 of the motor vehicles act 1988 क्या होता है? मोटर वाहन अधिनियम 1988 की धारा 112 के अनुसार गति सीमा से अधिक नहीं होना चाहिए, गति सीमा से अधिक नहीं होनी चाहिए, शराब पीकर वाहन नहीं चलाएंगे, बिना टैक्स चुकाए सड़क पर वाहन नहीं चलाएंगे, उपरोक्त के सभी। आप सभी को पता है मोटर व्हीकल एक्ट की जो धारा 112 है वो स्पीड का लिमिट बताती है और ये कहती है कि आप गति की जो सीमा है उससे ज्यादा गाड़ी नहीं चलाएंगे, मतलब कि स्पीड की लिमिट दी गई है। ऑप्शन नंबर 1 इसका राइट आंसर हो जाएगा। Section 113 of the Motor Vehicle Act 1988 stipulates that the driver should not drive a vehicle. Motor वाहन अधिनियम 1988 की धारा 113 में कहा गया है कि चालक को वाहन नहीं चलाना चाहिए। मतलब कि जो सेक्शन, सेक्शन, सेक्शन 113 है उसका संबंध किससे है? तो आप सभी को विदित होगा जो सेक्शन 113 है वो, अ, ओवरलोड से संबंधित है, ओवरलोड, ओवरलोड। और 113 का उल्लंघन करेंगे तो धारा 194 में लागू होती है, जिसके तहत 20,000 का जुर्माना प्लस 2,000 प्रति टन एक्स्ट्रा, मैंने अभी आपको बताया था ना, वही बात है ये। तो यहां पर exceeding the weight permitted to carry, यानी आप निर्धारित जो लोड है उससे ज्यादा लोड का वहन करते हैं। प्रश्न संख्या 817, जुलूस से गुजरने वाले वाहनों को अधिकतम गति की अनुमति। मैंने अभी आपको बताया था कि जुलूस की बात आ जाए, जुलूस, सेना, अ, पुलिस, पुलिस का मार्च चल रहा है, कोई जानवर को आप ले जा रहे हैं, कोई व्हीकल को टो करके ले जा रहे हैं, एजुकेशन, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के पास में आप कर रहे हैं, रोड पर काम चल रहा है, सभी कंडीशंस में स्पीड की जो लिमिट रहेगी ऑप्शन बी 25 किलोमीटर प्रति घंटा की यहां पर रहने वाली है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। जमीनी स्तर से मालवाहक वाहन पर भार की ऊंचाई सीमा, आप सभी को विदित होगा। यहां पर एक होता है सिंगल, सिंगल, एक होता है डबल। अब डबल का मैं एग्जांपल दूं, डबल डेकर जो बसें होती है, डबल डेकर बस होती है, तो अब आप कह दोगे ये डबल है ये सिंगल है तो हाइट बराबर थोड़ी होगी। तो सिंगल की तो यहां पे हाइट होती है 3.8 मीटर, जो डबल है इनकी जो हाइट होती है 4.75 मीटर, यानी कि मैक्सिमम इस आपकी जो हाइट है गाड़ी की वो 4.75 मीटर से ज्यादा नहीं हो सकती। किसकी? डबल डेकर बस की। ये 2024 के एक पेपर में प्रश्न पूछा जा चुका है डबल डेकर वाला, और सिंगल की 3.8 मीटर है। तो यहां पर डबल की बात नहीं आई ना, तो आप केवल 3.8 सिंगल ही समझेंगे। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। According to section 129 of Motor Vehicle Act 1988, a person driving a motorcycle shall, यानी मोटर वाहन अधिनियम 1988 की धारा 129 के अनुसार मोटरसाइकिल चलाने वाला व्यक्ति क्या करेगा? हेलमेट पहनेगा, हेलमेट। और ये लिखा गया है धारा एक सौ चौरानवे डी में, नहीं हुआ तो 1000 का जुर्माना होगा। क्या होगा? 1000 का जुर्माना होगा और 1000 में अच्छा सा हेलमेट आ जाएगा भी। ऐसा आपको नहीं करना चाहिए। Option number B right answer हो जाएगा। You wish to take U turn at an intersection controlled by a traffic light, you should. आप ट्रैफिक लाइट द्वारा नियंत्रित किसी चौराहे पर यू मोड़ लेना चाहते हैं, जो आपको लेना चाहिए किसी अन्य चौराहे पर ड्राइव करें जहां ट्रैफिक लाइट नहीं है। यू मोड़ लेने से पहले लाइट के हरे होने तक प्रतीक्षा करें। यदि चौराहे पर कोई पुलिसकर्मी है तो यू मोड़ लें। उपरोक्त सभी, आप सभी को पता है अगर आपको यू टर्न लेना है, यू टर्न लेने के लिए जगह है, तो आपको ट्रैफिक सिग्नल लाइट को देखते हुए अगर उचित लाइट है, उचित संकेत है, उचित साइन है तो आप यू टर्न ले सकते हैं। ट्रैफिक पुलिस वाला है या नहीं है कोई इससे फर्क नहीं पड़ता। तो option number C right answer हो जाएगा। सॉरी, मतलब यदि चौराहे पर कोई पुलिसकर्मी है तो यू मोड़ ले। एक हो जाएगा यू मोड़ लेने से पहले लाइट के हरे होने की प्रतीक्षा करें। यहां पर थोड़ा सा एक कंफ्यूजन वाला मामला है, सी कैसे होगा भाई इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इस प्रश्न का जो ड्राइव टू अनदर इंटरसेक्शन, ये तो गलत ही हो जाएगा पहला, ठीक है। यदि चौराहे पर कोई पुलिसकर्मी है तो यू मोड़ लें, ऐसा कुछ नहीं है। अगर ट्रैफिक सिग्नल है तो आप ले सकते हैं, यानी कि यू मोड़ लेने से पहले लाइट के हरे होने तक प्रतीक्षा करें। यू मोड़ ले रहे हैं आप तो उससे पहले अगर ट्रैफिक लाइट ग्रीन है, ग्रीन का मतलब आप यू मोड़ ले सकते हैं, तो आप ये काम कर सकते हैं। Option number B right answer हो जाएगा। तो यहां पर ध्यान दें, थोड़ा सा कंफ्यूजन वाला मामला है। हालांकि ये जो क्वेश्चन है ये ऑफिशियल वेबसाइट से लिया गया क्वेश्चन है और वहां पर भी इस क्वेश्चन को सी माना गया है। क्यों माना गया है, आपकी क्या राय है इस क्वेश्चन को लेके, आप थोड़ा सा बताने का प्रयास करें। अगर आपको लगता है कि बी नहीं सी होना चाहिए तो थोड़ा सा मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताएं, मैं नोट डाउन कर लेता हूं इस क्वेश्चन को भी। 820 है ना, आप मेरे अनुसार इसका जो क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए वो बी होना चाहिए, सी नहीं हो सकता भाई। कभी पुलिसकर्मी है तो आप यू टर्न लेंगे, अदरवाइज नहीं लेंगे, ऐसा थोड़ी हो सकता है, है ना। ट्रैफिक लाइट है, ग्रीन सिग्नल है तो आप यू टर्न ले सकते हैं, ठीक है। अगले प्रश्न पे चलते हैं।
Zig zag driving, zig zag driving करते हैं मतलब कि आप टेढ़ी मेढ़ी आप गाड़ी को ऐसे सर्पाकार चलाते हैं, तो ऐसा कभी भी नहीं चलाना चाहिए भाई, है ना। हर समय सभी के लिए खतरनाक होती है, dangerous to all at the times. Zig zag driving नहीं कर सकते और ये डेंजरस ड्राइविंग कहलाती है और धारा एक सौ चौरासी लागू होती है, जिसके तहत एक से पांच हजार तक आपका जुर्माना लगता है। प्रश्न आठ सौ बाईस, आप एक लंबी ढलान पर हैं, आपको अपने वाहन की गति को नियंत्रित करने में मदद के लिए क्या करना चाहिए? Change to low gear, stop the engine, select neutral, change to high gear. High gear में हाई स्पीड होगी, गलत है। न्यूट्रल कभी नहीं करें, इंजन को बंद नहीं करना, मतलब कि चेंज टू लो गियर। आप एक या दो नंबर गियर में आप गाड़ी को ड्राइव करें, गाड़ी की स्पीड अपने आप कम हो जाएगी। इंजन को कदापि बंद नहीं करें, इग्निशन स्विच को भी कभी भी बंद नहीं करना चाहिए। इग्निशन स्विच बंद हुआ, इंजन बंद हुआ या न्यूट्रल कर दी तो फिर गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगी और एक्सीडेंट हो जाएगा। अगला प्रश्न, to surprise sorry to supervise a learner drive you must, एक शिक्षार्थी ड्राइवर की देखरेख के लिए आपको यह करना चाहिए। एक अनुमोदित ड्राइविंग प्रशिक्षक बने, ड्राइविंग लाइसेंस रखें, शिक्षार्थी लाइसेंस धारण करें, ऊपर के सभी। तो यहां पर अगर आप एक शिक्षार्थी ड्राइवर की देखरेख अगर आप कर रहे हैं तो आपको एक इंस्ट्रक्टर बनना चाहिए, एक अनुमोदित ड्राइविंग प्रशिक्षक आपको बनना चाहिए और उसके बाद ही आपको लर्नर लाइसेंस को गाड़ी, सॉरी लर्नर कोई ड्राइवर है तो उसको गाड़ी सिखानी चाहिए या देखरेख करनी चाहिए। क्योंकि अगर आपके पास में खुद के पास एक्सपीरियंस नहीं है किसी काम का, कोई आपके, आपको परमिशन नहीं है किसी काम की, तो आप कैसे कर सकते हैं। प्रश्न आठ सौ चौबीस, एक राउंड अबाउट पर रहते हुए क्या करना चाहिए? राउंड अबाउट होता है, आप सभी को पता होगा, गोल चौराहा जो होता है ना उसको राउंड अबाउट बोला जाता है, ठीक है। तो इस टाइप से राउंड अबाउट होता है, आप सभी को विदित होगा, है ना। ये इस टाइप का ये राउंड अबाउट है, ठीक है। तो ये राउंड अबाउट चौराहा, गोल चौराहा है। तो प्रवेश करने पर यातायात को रास्ते का अधिकार है, मौजूदा यातायात को रास्ते का अधिकार है, चौराहे पर यातायात को रास्ते का अधिकार है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आप सभी को पता होगा यहां पे traffic on the round about has right of way, मतलब कि चौराहे पर यातायात को रास्ते का अधिकार है, प्रवेश करने वाले यातायात को रास्ते का अधिकार है, मौजूदा यातायात को रास्ते का अधिकार है, या यातायात सभी जो राउंड अबाउट है इस पर सभी का जो है यहाँ पे राइट्स होता है। और यहाँ पे मोस्टली देखा जाए तो प्रवेश करने वाले ये तो गलत ही है, मौजूदा को अधिकार है, मौजूदा की भी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे चौराहे पर यातायात को traffic on the round about has right of way, मतलब कि जो राउंड अबाउट चौराहे पर जो भी यात्री जा रहे हैं, इन सभी को, सॉरी जो सभी भी मतलब जो ट्रैफिक है पूरे ट्रैफिक को इस पे राइट्स होते हैं, वो चाहे एंटर कर रहे हैं, चाहे बाहर निकल रहे हैं, चाहे पहले से चल रहे हैं, है ना। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न, it is essential to wear a helmet while driving a two wheeler because, दो पहिया वाहन चलाते समय हेलमेट पहनना जरूरी है क्योंकि, क्यों जरूरी है सभी को पता है, यह आपकी व्यक्तिगत सुरक्षा के लिए, इंडिविजुअल सेफ्टी, आपकी खुद की सुरक्षा करता है। Otherwise you will be caught by the traffic police, नहीं तो आप ट्रैफिक पुलिस द्वारा पकड़े जाएँगे। पुलिस पकड़ेगी क्यों? आपकी सुरक्षा के लिए। सड़क पर एक रूपता के लिए, यह भी गलत है। नोट कंपलसरी, यह भी गलत है। तो ये तीनों गलत हो जाएँगे। हेलमेट के लिए धारा एक सौ चौरानवे डी, एक हजार का जुर्माना याद रखना, एक हजार में हेलमेट आ जाएगा। When you shall sound the horn of your vehicle, आप अपने वाहन का हॉर्न कब बजाएँगे? आपको रास्ता देने का अधिकार देने के लिए, यानी आप किसी व्हीकल से रास्ता मांग रहे हैं। आगे है, अन्य ड्राइवर को आपकी उपस्थिति के बारे में सचेत करने के लिए, किसी मित्र का ध्यान आकर्षित करने के लिए, मित्र वाला काम गलत हो जाएगा तो फिर ये डी भी नहीं होगा। अब बच्चा आपको रास्ता देने का अधिकार देने के लिए, अन्य ड्राइवर को आपकी उपस्थिति के बारे में सचेत करने के लिए, उपस्थिति से कोई मतलब नहीं है भाई, आप उपस्थिति क्यों दिखाना चाह रहे हैं? या तो आपको ओवरटेक करने से पहले, या मतलब कि आप रास्ता चाह रहे हैं कि आपको रास्ता मिले, ये होता है ना। तो ये जो बी वाला काम है वो एक ऑप्शन जो है ऑलरेडी कर रहा है, तो आपको रास्ता देने का अधिकार देने के लिए आप हॉर्न का प्रयोग कर सकते हैं कि भैया मुझे रास्ता दीजिए, मैं आगे निकलना चाहता हूं, या मुझे जो उचित रास्ता आप दें, है ना। तो ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहां पर ऑप्शन नंबर जो कौन सा सही हो जाएगा, एक ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगले प्रश्न पे हम चलते हैं। प्रश्न संख्या 827, आप एक ऐसी बस के पीछे हैं जो यात्री को लेने या छोड़ने के लिए रुकी हुई है, तो आपको क्या करना चाहिए? ये Punjab and Haryana high court driver exam 2020 का एक क्वेश्चन था, जो यहां पर देखो ये प्रश्न आ चुका है। यहां पर मैं जो ये सारे प्रश्न करा रहा हूं ना, आपको एकदम सिंपल लग रहे होंगे, लेकिन ये हर एक प्रश्न जो है एग्जाम में पूछा जा चुका है और, और भी आएंगे और ज्यादा बार पूछे जा रहे हैं। मैंने वही क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं इन बेस्ट एग्जाम क्वेश्चंस में जो बार बार पूछे जाते हैं। तो आप चिंता मत कीजिएगा कि यार ये प्रश्न सरल है, ऐसा नहीं है। इस प्रश्न को लगभग मतलब कि मोस्टली कैंडिडेट ने गलत किया था। अब यहां पर देखो क्या है, धैर्यपूर्वक पीछे प्रतीक्षा करें, बाईं ओर से ओवरटेक करें, पैदल चलने वालों से आगे निकल जाएं, गति बढ़ो और आगे बढ़ो। तो यहां पर राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। जब भी बस यात्रियों को उतारना चढ़ाने का काम कर रही है, आगे खड़ी है, तो आप उसको ओवरटेक करेंगे तो हो सकता है कोई यात्री रोड को क्रॉस करने के लिए आ जाए, एक्सीडेंट हो जाए, तो आप ऐसा नहीं कर सकते, है ना। आपको उसके पीछे जो है वेट करना चाहिए। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। यानी आपको एक अच्छा आदमी बनना है, आपको एक नेक व्यक्ति बनना है, अच्छा आदमी बनना है और आपको धैर्य रखना है, है ना। तो धैर्यपूर्वक पीछे रहना है। You are overtaking a car at night, आप किसी कार को रात के समय में ओवरटेक कर रहे हैं तो आपको क्या सुनिश्चित करना चाहिए? आप अन्य सड़क उपयोगकर्ताओं को आश्चर्यचकित नहीं करते हैं, आप ओवरटेक करने से पहले हेडलैंप जलाते हैं, आप यू यू फ्लैश हेडलैम्प यानी फ्लैश करते हैं, डिप मारते हैं, आपकी पिछली फॉग लाइटें चालू है, आप अपना साइड इंडिकेटर फ्लैश करें। ओवरटेक करते इसमें जो है साइड इंडिकेटर का कोई काम नहीं है, पिछली फॉग लाइट का कोई काम नहीं है, दो तो ये गलत हो गए। और आप जो है उपयोगकर्ताओं को आश्चर्यचकित, आश्चर्यचकित के नोट डजल, नोट डजल का क्या मतलब है, गलत है, ऑप्शन बी हो जाएगा right answer. You flash headlamps before overtaking, यानी आप जब भी किसी कार को पीछे से ओवरटेक कर रहे हैं तो हेडलाइट को आप एक बार डिप करें फिर हाई करें, उससे आगे वाले आगे चल रही गाड़ी को यह पता चल जाएगा पीछे से कोई गाड़ी है जो हमसे आगे निकलना चाह रही है, और आपकी उपस्थिति का उसको पता चल जाएगा कि हाँ पीछे वाला जो ड्राइवर है वो आगे जा रहा है, तो वो सावचेत हो जाएगा, इसलिए हेडलैम्प को फ्लैश करना चाहिए। कमेंट सेक्शन में बता दीजिए कि गाड़ी की जब लाइट को हम फ्लैश करते हैं या डिप जो हम कहते हैं कि मतलब कि फ्लैश करके गाड़ी को ओवरटेक करते हैं, तो डिप जो एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि हेडलाइट को फ्लैश करना, तो उस समय हेडलाइट की कौन सी बीम ऑन होती है यह आपको बताना है। तो हेडलाइट को डिप करते समय या हेडलाइट को फ्लैश करते समय हेडलाइट की कौन सी बीम ऑन होती है, यह आपके सामने एक सवाल है, हाई बीम या लो बीम, है ना, यह आपको बताना है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। A flashing yellow signal, flashing yellow signal, yellow signal और वो भी फ्लैशिंग हो तो आपको पता है क्या करना है, गाड़ी को स्लो करना है, slow and proceed if safe, proceed if safe, है ना, तो एकदम सिंपल है। और यही अगर रेड हो जाता तो stop and proceed if safe, stop हो जाता, रेड होती स्टॉप हो जाता, और येलो फ्लैश है तो स्लो हो जाएगा, है ना, तो ये आपको याद रखना है। तो ट्रैफिक लाइटें काम नहीं कर रही है, आपको धीमा होना चाहिए और सावधानी से आगे बढ़ना चाहिए, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, जब आप जेब्रा क्रॉसिंग पर पैदल चलने वालों के लिए रुकते हैं, वे पार करना शुरू नहीं करते हैं, तुम्हें क्या करना चाहिए? मतलब आप किसी पेडेस्ट्रियन से पहले, स्टॉप लाइन से पहले रुके हुए हैं और पैदल यात्री सड़क को पार नहीं कर रहे हैं, तो आप क्या कर सकते हैं? आप अपना हॉर्न बजाओ, धैर्य रखें, प्रतीक्षा करें, पुरुष काम पर है यानी मेन आर एट वर्क, गति बढ़ाएँ, तेजी से पैदल चलने वालों को पार करें। डी तो गलत हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो एक किया जा सकता है, एक किया जा सकता है, लेकिन सबसे अच्छा ऑप्शन है आप पेशेंस रखें, वो निकल जाएँगे, है ना। एक ड्राइवर को हमेशा अच्छा आदमी बनना है और ये संभावना व्यक्त करनी है कि जो है पैदल चलने वाले वो पार कर लेंगे। एक संभावना व्यक्त करते हुए आपको अच्छा आदमी बनना है और पेशेंस रखना है, धैर्य रखना है, है ना। आप जल्दबाजी करके हॉर्न बजा के आगे नहीं जा सकते। You are allowed to park, आपको पार्क करने की अनुमति होती है। एक फुटपाथ के ऊपर कभी भी नहीं करनी चाहिए, एक पहाड़ी की चोटी पर, तो यहाँ पर पहाड़ी की चोटी पर भी गाड़ी को पार्क नहीं करना चाहिए। Neither of these two alternative, इन दोनों विकल्प में से कोई नहीं, तो ये भी नहीं हो सकता, है ना। और only national highway main road, एकमात्र राष्ट्रीय राजमार्ग मुख्य सड़क पर, तो ये भी गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मतलब कि सी, आप इन दोनों पर ही पार्क नहीं कर सकते। On a footpath at top of a hill, यानी दोनों पर ही पार्क नहीं कर सकते। A high beam in foggy conditions, आप हाई बीम में आप, आपको पता होगा एक तो फोग हो जब हो, एक रेन यानी बारिश हो रही है, दोनों ही कंडीशन में आपको लो बीम का प्रयोग करना चाहिए, लो बीम का, है ना। एक डे टाइम हो जाता है, डे टाइम, डे टाइम, ठीक है। तो इन तीनों कंडीशंस में आपको लो बीम का प्रयोग करना चाहिए। तो यहाँ पर फोगी कंडीशंस है, आप अगर हाई बीम का प्रयोग करेंगे तो आपको दिखेगा नहीं और ये नुकसानदायक हो सकता है। अच्छा है क्योंकि आप और अधिक देख सकते हैं, गलत हो जाएगा, दिखेगा ही नहीं। खराब है क्योंकि यह वापस परावर्तित होता है, वो चकाचौंध कर सकता है। Is bad because it reflects back and can dazzle, यानी कि आप हाई बीम का प्रयोग करेंगे तो लाइट है वो आपको देखने में समस्या पैदा करेगी। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। Dipping your lights in is necessary when, जब आपकी रोशनी डुबाना आवश्यक हो। डुबाने का मतलब है डिप, डिप करना, डिप करना, डिप का मतलब है हेडलाइट को फ्लैश करना, फ्लैश आप करते हैं, ठीक है। तो ये कब आपको करना चाहिए? यू वांट टू ओवरटेक, जब ओवरटेक करते हैं तो भी करना चाहिए। यहाँ डिपिंग का मतलब भी लो बीम है भाई, है ना। डिपिंग का मतलब यहाँ पे लो बीम है, डिपिंग है ये, है ना। तो इसको थोड़ा सा अलग समझना है भाई, ये डिप है, वो फ्लैश वाला नहीं है, ये डुबाना, डुबाने का मतलब है यहाँ पे लो बीम आपका आपको यूज करना है, ठीक है। तो इस इस प्रश्न को थोड़ा सा आप ढंग से समझे। तो प्रश्न में यह पूछा गया है कि मतलब आप लो बीम का यूज कब करेंगे? तो जब आप आगे निकलना चाहते हैं, आगे जब निकलेंगे तो आप लो बीम नहीं, आप हाई बीम को फ्लैश करेंगे। हालाँकि आपकी लो बीम पहले से ऑलरेडी हो सकती है, लेकिन आप जो है हेडलाइट को फ्लैश करेंगे, एक बार हाई पर लाके लो करेंगे। तो ये तो ओवरटेकिंग के समय है तो ये गलत हो जाएगा। इट इज फोगी कंडीशन, बिल्कुल फोगी कंडीशन में आपको मतलब कि क्या करना चाहिए, लाइट को डिप करना चाहिए। फॉलोइंग ए व्हीकल, किसी वाहन का पीछा करना, while driving at day time, दिन के समय गाड़ी चलाते समय। तो यहाँ पर देखो पर्सन ये डी भी ठीक है, डी के टाइम यानी आप दिन के समय गाड़ी चलाते हैं तो, लेकिन यहाँ पे केवल गाड़ी चलाने का आया है, आपका यहाँ पर नाम आता कि दिन के समय बारिश में गाड़ी चलाना, बारिश का नाम आता या कुछ और आता, रोशनी कम है, दिखाई नहीं दे रहा है दिन के समय, तब आपका अगर प्रश्न हो तो आप लो बीम कर सकते हैं, अदरवाइज ये डे टाइम आप हेडलाइट का यूज नहीं कर सकते, ठीक है। तो option number B right answer यहां पे हो जाएगा। अभी मैंने आपको बताया था कि आप लो बीम का प्रयोग कब कब कर सकते हैं। लो बीम, लो बीम का यूज आप कब कब कर सकते हैं, आप सभी को पता होगा। एक तो रेन यानी बारिश हो रही है, एक फोगी कंडीशन फोग, एक डे टाइम। डे टाइम आपको जब भी हेडलाइट का प्रयोग करना हो तो आप लो बीम यानी डिपिंग में ही आप करेंगे। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या आठ सौ चौंतीस पे हम चलते हैं। When approaching a crossing where you are to go straight, किसी क्रॉसिंग के पास गुजरते समय या पहुँचते समय जहाँ आपको सीधे जाना है तो आपको क्या करना चाहिए? आपको सीधे निकलना है, ठीक है। लेन को दाहिने लेन में बदलें, मध्य लेन से कम से कम 50 मीटर आगे लेन बदलें, मध्य लेन से कम से कम 50 मीटर आगे जो है लेन बदले। Change lane to middle lane at the crossing, crossing पर लेन को मध्य लेन में बदले, ये तो गलत हो जाएगा। आप क्रॉसिंग के ऊपर यानी चौराहे के ऊपर आके लेन चेंज नहीं कर सकते। मध्य लेन से कम से कम 200 मीटर आगे लेन बदले, आगे किस लिए बदलेंगे? ये कहने का मतलब है जब आपको सीधा चलना हो तो आप उस चौराहे से पर पहुँचने से पहले 50 मीटर पहले ही लगभग आप जो बीच वाली लेन है उसमें आ जाएँगे, क्योंकि जो राइट में जाएँगे वो राइट लेन में आ जाएँगे, जो लेफ्ट में जाना है वो लेफ्ट में चल जाएँगे, आपको सीधे जाना है तो आप मीडियम में रह जाएँगे, है ना। तो ये इसलिए कह रहा है कि मध्य लेन से कम से कम 50 मीटर पहले आप लेन बदलकर मीडियम लेन में, change lane at least 50 metre ahead to the middle lane, है ना। तो जब चौराया 50 मीटर बचे तब आप क्या है मिडिल लेन में आ जाएँगे, क्योंकि आपको सीधे जाना है। Option number B right answer हो जाएगा। You are driving a vehicle comes up quickly behind flashing headlamps, you should. तुम गाड़ी चला रहे हो, पीछे से एक वाहन तेजी से हेडलैम्प पर चमकाता हुआ आता है, तुम्हें क्या करना चाहिए? पीछे से कोई तेजी से अगर कोई व्हीकल आ रहा है, वो चमकाता हुआ अगर हेडलाइट को फ्लैश करते हुए आ रहा है, तो आपको क्या करना चाहिए? आपको पता है वो व्हीकल हेडलाइट फ्लैश क्यों कर रहा है? क्योंकि उसको आगे जाना है, उसको ओवरटेक करना है, उसको जल्दी है। तो आपका काम है आप गाड़ी को धीमा करें, गाड़ी को लेफ्ट साइड में लें और उसको ओवरटेक करने दें। तो ऑप्शन नंबर यहां पे सी राइट आंसर हो जाएगा, allow the vehicle to overtake if safe. यदि सुरक्षित है तो आप उसको ओवरटेक करने के लिए तुरंत जगह देंगे। Accelerate the maintain gap behind you, आप स्पीड नहीं बढ़ा सकते भाई। Touch the brakes to show your brake light, आप ब्रेक को टच करेंगे केवल पीछे वाली ब्रेक लाइट दिखाने के लिए, यह भी गलत है। केवल दिखाने के लिए आपको रास्ता देना है भाई। Don't allow the vehicle to overtake if safe, safe है तो भी आप उसे आगे जाने की अनुमति नहीं देंगे, यह भी गलत है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न 836, आपको दिन के दौरान डूबी हुई बीम हेडलाइट का उपयोग कब करना चाहिए? When must you use a dipped beam headlight during the day. मैंने आपको बताया था या तो फॉग हो या रेन यानी बारिश का टाइम हो, ऐसी कंडीशंस में आप कर सकते हैं, या जो है ट्रांसपेरेंसी कम हो यानी कि दृश्यता, दृश्यता कम, दृश्यता कम हो, तीन कंडीशंस हो सकती है। In poor visibility and highways, खराब दृश्यता और राजमार्गों में, ऑन कंट्री रोड देश की सड़कों पर, यह तो गलत हो जाएगा।
अलोंग नैरो स्ट्रीट, संकड़ी गलियों के साथ, ये भी गलत है। ऑल ऑफ अबव, ये भी गलत हो जाएगा। तो हो जाएगा जब आपको कम दिखाई देता है दिन के समय में, वो चाहे फॉगी कंडीशंस के कारण हो, चाहे बारिश के कारण हो, चाहे कोई और कंडीशन हो, तो आप वहां पर लो बीम का प्रयोग करते हुए दिन के समय में भी हेडलाइट को ऑन कर सकते हैं। लेकिन याद रखना, हेडलाइट को दिन में यूज लेना है तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, आपको लो बीम का ही प्रयोग करना पड़ेगा। इस प्रश्न में भी थोड़ा सा सुधार की आवश्यकता है। ऑप्शन नंबर एक को थोड़ा सा और परफेक्ट तरीके से यहाँ पे जो है बनाना पड़ेगा। बच्चे थोड़े से कंफ्यूज होते हैं, मुझे पता है, क्योंकि जब मैं खुद कंफ्यूज हो रहा हूं तो आप भी होंगे, क्योंकि ए पुअर विजिबिलिटी एंड हाईवेज, इसका क्या मतलब हुआ है ना। तो 836 को भी करेक्शन करना, थोड़ा सा प्रश्न में सुधार करना है, क्योंकि ये थोड़ा सा जो है पता नहीं किस कारण से, कोई ट्रांसलेशन में एरर है, कुछ क्या है, थोड़ा सा प्रश्न में मिस्टेक है, ज्यादा कोई दिक्कत वाली बात नहीं, मैंने आपको बढ़िया तरीके से समझा दिया है। अगला प्रश्न, आप बारिश में गाड़ी चला रहे हैं, आपको सामने वाले वाहन से अच्छी तरह पीछे क्यों रहना चाहिए? देखो ये आप कह रहे हैं प्रश्न सरल है, आपको देखने में सरल लग रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में बच्चा फंसता भी यही है। बच्चे स्टूडेंट्स जो है गलत पर्सन भी यही इसी टाइप की जो क्वेश्चन है करते हैं, क्योंकि ये ड्राइविंग बेसिक बिहेवियर के क्वेश्चन है। हम इसे इन, इन क्वेश्चंस को ड्राइविंग के मामले में बेसिक बिहेवियर या जनरल बिहेवियर ऑफ ड्राइवर वो क्वेश्चन मानते हैं, जिसमें क्वेश्चन को इंस्टेंटली एक्शन लेना पड़ता है कि मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है। तो यहां पर देखो अभी जैसे आया है कि आप बारिश में गाड़ी चला रहे हैं तो आपको सामने वाले वाहन से अच्छी तरीके से पीछे रहना चाहिए। क्यों? आप बारिश के समय में आगे चल रहे वाहन से पर्याप्त दूरी क्यों रखेंगे? आप सभी को पता होगा एक रूल चलता है जिसे हम सेफ डिस्टेंस के नाम से जानते हैं, सेफ डिस्टेंस, और इसे हम दो सेकंड का रूल भी कहते हैं, दो सेकंड का रूल, दो सेकंड रूल। और ये बारिश में यानी एक तो रेन, एक फॉगी कंडीशन, फॉगी कंडीशन, इन दोनों में डबल हो जाता है, डबल हो जाता है। डबल का मतलब चार सेकंड बन जाता है, क्योंकि या एक अगर मतलब कि पहाड़ी हील एरिया है, हील एरिया, इन तीनों कंडीशन में ये चार सेकंड का बन जाता है। यानी कि आपको दूरी डबल कर देनी चाहिए बारिश में, फॉगी कंडीशन में, पहाड़ी क्षेत्रों में। यदि यह अचानक दिशा बदल देता है, यानी आपको उससे ज्यादा पीछे बदल भी सकता है, यह भी काम ठीक है ये तो। In case it is foggy lights dazzle you, यदि इसकी कोहरे की रोशनी आपको चकाचौंध कर दे, यदि यह अचानक बंद हो जाए, यदि यह अचानक धीमा हो जाए, यानी कि आपको उससे पीछे दूरी क्यों रखनी चाहिए? भी धीमा हो जाएगा तो काम चल सकता है, लेकिन बंद हो गया, गाड़ी रुक गई तो क्या करेंगे, आपकी गाड़ी ठुक जाएगी, है ना। चक्काचौंध तो ये करेगा ही नहीं, अचानक दिशा बदलेगा तो बदल जाएगा, हम तो सीधे चल रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं।
लेकिन ये देखो अचानक बंद हो जाए, ये दोनों ठीक है, लेकिन ये सबसे बेस्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि in case it slow down suddenly, अचानक वो धीरे हो जाए, धीरे हो जाए तो चल जाएगा काम, लेकिन अगर बंद हो गया, वो जगह गाड़ी रुक गई, फिर आप उसके अंदर जाके गाड़ी को ठोक दोगे। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब दोस्तों यहां पर मैं बताऊं, सेफ डिस्टेंस को हम दो सेकंड की भौतिक दूरी कहते हैं, और ये दो सेकंड की दूरी ये होती है कि आगे चल रहे व्हीकल से हम उतनी दूरी रख सकते हैं जितनी दूरी हमारा व्हीकल दो सेकंड में तय करता है। माना कि मैं कार चला रहा हूं और मेरी कार दो सेकंड में 200 मीटर दूरी तय करती है। कितनी? दो सेकंड में 200 मीटर दूरी तय करती है। हम सोच रहे हैं, कल्पना कर रहे हैं, तो मुझे आगे वाले वाहन से 200 मीटर पीछे रहना चाहिए, क्योंकि अगर आगे वाले व्हीकल ने अचानक ब्रेक लगा के गाड़ी को रोक भी लिया तो मैं उसे टकराए बगैर गाड़ी को उससे पहले पहले रोक सकूं। ये होती है सेफ डिस्टेंस। और ये सेफ डिस्टेंस बारिश में, फोगी कंडीशंस में या हिल एरिया में डबल हो जाती है चार सेकंड। अब आपको इन तीनों कंडीशन में, जैसे बारिश है, धुंध है, पहाड़ी क्षेत्र, तो वहां पे 400 मीटर दूरी रखनी चाहिए। ये एक प्रकार का मतलब ऐसा रूल समझा रहा हूं मैं आपको, एक्चुअल में 400 मीटर रखने की आवश्यकता नहीं होती। What can cause hard steering, कठोर स्टीयरिंग का क्या कारण हो सकता है? आपकी गाड़ी का स्टीयरिंग है वो कठोर हो चुका है, क्या कारण है? बुरी तरह घिसा हुआ टायर, टायर घिस चुका है, टायर का अधिक फुलाना, हवा ज्यादा है, हवा अधिक, हवा अधिक है, ठीक है, और फूले हुए टायर के नीचे अंडर इन्फ्लेटेड टायर, यानी कि कम हवा, कम हवा, ये ट्रांसलेशन एरर थोड़ा सा, अंडर इन्फ्लेटेड टायर यानी कि कम फुला हुआ टायर, पूरा फुलाया हुआ नहीं है। आप सभी को पता है एक टायर जब, मतलब जो एयर होगी सही होगी तो माना कि ये इतना सरफेस जो है यहाँ पे रोड पे आएगा इतना, ठीक है। ये अगर हवा कम हो गई तो ये फिर ये एरिया बढ़ जाएगा, ये क्या है, एरिया बढ़ जाएगा, ये जो फ्रिक्शन एरिया है ना ये रोड पर बढ़ जाएगा, इसके कारण स्टीयरिंग पे ज्यादा दबाव पड़ेगा। अगर आपके गाड़ी के टायरों में हवा कम है तो बिल्कुल आप मतलब कि कह सकते हैं कि अब आपको गाड़ी को मोड़ने में मतलब कि कठिनाई होगी। तो कठोर स्टीयरिंग का क्या कारण हो सकता है? एक तो टायर घिसा हुआ होना, ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। अधिक हवा है तो कोई ज्यादा फर्क नहीं, अधिक हवा से तो आसानी से मुड़ेगी, है ना। तो ये दोनों गलत हो जाएंगे पहली बात तो। सी ऑप्शन नंबर राइट आंसर हो जाएगा, यानी हवा अगर कम है तो गाड़ी का स्टीयरिंग हार्ड हो जाएगा। आप अमूमन देखते भी होंगे, अगर गाड़ी कठिन मुड़ रही है तो आप इसका मतलब है आगे के टायरों में हवा कम हो सकती है। अगला प्रश्न, motorcyclist usually cause hazard by, motorcycle चालक आमतौर पर खतरा पैदा करते हैं। स्पीड मोर देन परमिटेड, अनुमति से अधिक गति, टेढ़े मेढ़े तरीके से गाड़ी चलाते हुए आपके बहुत करीब से गुजरना, ऊपर के सभी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो साइकिल चालक होता है यार वो मतलब motorcyclist usually cause hazard, motorcycle चालक आमतौर पर खतरा पैदा करते हैं। एक मोटरसाइकिल वाले क्या कर सकते हैं, एक तो भाई वो जिग जेग ड्राइविंग करेंगे, यानी टेढ़ी मेढ़ी गाड़ी चलाएंगे, प्लस एक वो ओवर स्पीड में गाड़ी चलाएंगे, ओवर स्पीड, तो ये दो ही काम कर सकते हैं वो तो। रॉन्ग ओवरटेक कर सकते हैं, रॉन्ग ओवरटेक, है ना, ओवरलोड भी हो सकती है, ओवरलोड के कारण भी, है ना, और ट्रैफिक लाइट, ट्रैफिक रूल अगर ब्रेक करते हैं, ट्रैफिक रूल को ब्रेक करते हैं, तो ये सारे कारण हो सकते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन एक भी ठीक है, बी भी ठीक है, मतलब कि सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। मोटरसाइकिल उनके बारे में बताया जा रहा है। आप टी जंक्शन पर प्रतीक्षा कर रहे हैं और बाईं ओर से दाईं ओर सिग्नल चमकता हुआ एक वाहन आ रहा है, आपको ऐसा करना चाहिए। यानी आप किसी चौराहे पे खड़े हैं और यहाँ से देखो ये इस टाइप से सड़क है, ठीक है, आप यहाँ पर वेट कर रहे हैं। अब यहाँ पे कहाँ से आ रही है, ये बाईं ओर से, मतलब यहाँ से एक गाड़ी आ रही है जो सिग्नल दिखाती हुई आ रही है। अब आपकी गाड़ी हालाँकि यहाँ पर है तो आप नॉर्मल गाड़ी है तो आप जा सकते हैं आगे, लेकिन अगर कोई मतलब कि जो है सिग्नल देते हुए कोई गाड़ी आ रही है, कोई लाइट फ्लैश कर, सिग्नल लाइट है, राइट सिग्नल फ्लैश करती हुई कोई गाड़ी आ रही है, इसका मतलब क्या है, ये राइट का इंडिकेशन इंडिकेटर दे रही है। ये गाड़ी जो आ रही है ना, राइट सिग्नल दे रही है कि भी मैं राइट में मोड़ूँगी। तो अब आप यहाँ आगे जा रहे हैं और ये देखो आगे जाके इधर मुड़ेगी तो टक्कर हो सकती है ना, तो आपको यहाँ पर बचना चाहिए। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं इसी कंडीशन में, वाहन के दाहिनी ओर मुड़ने तक प्रतीक्षा करें, क्योंकि आप सीधे जा रहे हैं, ठीक है। आप अगर, क्योंकि आप यहाँ पे प्रतीक्षा क्यों कर रहे हैं, आप यहाँ पे प्रतीक्षा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आपको क्या करना है, आपको सीधे जाना है। लेफ्ट में जाना होता तो आप लेफ्ट में मुड़ जाते पहले ही, है ना, आपको सीधे जाना है और सीधे जा रहे हैं तो यहाँ पे लेफ्ट साइड से आ रहा व्हीकल राइट में मुड़ने का संकेत दे रहा है, तो आपको उसको पहले गुजरने देना चाहिए, मतलब आपको प्रतीक्षा करनी चाहिए। Option C, wait until the vehicle turn to right side. अगले प्रश्न पे चलते हैं। While you reach a junction with limited visibility you should, जब आप सीमित दृश्यता वाले जंक्शन पर पहुँचते हैं तो आपको ऐसा करना चाहिए, यानी बहुत कम दिखाई दे रहा है और आप किसी जंक्शन यानी कि चौराहे पर पहुँचते हैं तो क्या करेंगे, look both ways and move carefully, दोनों तरफ देखेंगे, सावधानी से आगे बढ़ेंगे, बात तो ठीक है। दाईं ओर देखें और धीरे धीरे आगे बढ़े, केवल दाईं ओर कोई मतलब नहीं, दोनों साइड में आपको देखना चाहिए। मूव क्विकली, जल्दी चलो, यह भी गलत है। बिना किसी संकेत के धीरे धीरे आगे बढ़े, संकेत बिना संकेत के नहीं बढ़ सकते आप, तो ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न 842, आपको अपनी खतरा चेतावनी लाइटें चालू कर देनी चाहिए। आप यानी कि हजार्ड वार्निंग लाइट है, कब ऑन करते हैं आप? जब आप सीधे चल रहे हो, जब आप भी सीधे चलते समय तो आप नहीं कर सकते, है ना, तो गलत हो जाएगा। जब आपका वाहन पार्क किया गया हो और इससे अन्य सड़क उपयोगकर्ताओं को असुविधा हो रही है, है ना, तो पहली बात तो यह है कि आप अपने वाहन को पार्क ऐसी जगह कर ही नहीं सकते जहाँ पर दूसरे रोड यूजर्स को आपके कारण क्या है, जो इनकन्वीनियंस है यानी कि असुविधा हो रही है, है ना, तो यह गलत चीज है।
जब आपका वाहन नो पार्किंग क्षेत्र में खड़ा हो, नो पार्किंग क्षेत्र में आपको खड़ा ही नहीं करना है, है ना, तो हजार्ड लाइट का प्रयोग कब करते हैं मैं अभी आपको बताऊंगा, ये दोनों गलत हो जाएंगे। हजार्ड लाइट का प्रयोग करना, हजार्ड का मतलब क्या होता है, इस नाम का ही मतलब है खतरा, और इस दूसरा नाम इसको कह सकते हैं आपातकाल। आपातकालीन स्थिति में इस लाइट का प्रयोग किया जाता है, मतलब कि खतरा होता है तब आपातकालीन लाइट जलाई जाती है ताकि दूसरे लोग समझ आए कि भाई इस गाड़ी में हजार्ड लाइट ऑन है, मतलब कि कोई खतरा पैदा हो गया है, कोई खराबी आ गई है, कोई आपातकालीन स्थिति आ गई है, हमें बचना चाहिए। यानी कि हम कह सकते हैं when your vehicle running on the road and brake not working proper, जब आपका वाहन सड़क पर चल रहा है और ठीक से काम न कर रहा हो, और देखो ठीक से ठीक से ब्रेक काम न कर रहा हो, ब्रेक आएगा यहां पे, ठीक से ब्रेक काम न कर रहा हो, ये आपको यहां पर बताना है। तो option number D right answer हो जाएगा। 842 में भी करेक्शन, ठीक है, 842, ओके। अगले प्रश्न पे चलते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, डी हो जाएगा भी राइट आंसर। हजार्ड लाइट का प्रयोग केवल और केवल जब इमरजेंसी होती है, चलती गाड़ी में कोई खराबी आ जाती है तभी करना चाहिए। गाड़ी को पार्क करते समय एक खराब गाड़ी खड़ी है तो नहीं करना चाहिए। अगर रोड के बीचों बीच गाड़ी खराब हो चुकी है, आप उसको हटा नहीं पा रहे हैं तो आप जरूर कर सकते हैं, मतलब कि दूसरी गाड़ियां आपसे टकराए नहीं। लेकिन आप चलती गाड़ी में स्टीयरिंग फेल हो जाए, ब्रेक फेल हो जाए, गियर फेल हो जाए, स्पीड बढ़ जाए, गाड़ी कंट्रोल में नहीं हो रही है, टायर फट जाए, ऐसी स्थितियों में आप हजार्ड लाइट का प्रयोग करते हैं। You are driving on a well lit motorway at night, you must, आप रात में अच्छी रोशनी वाली मोटर मार्ग पर गाड़ी चला रहे हैं, आपको अवश्य गाड़ी चलानी चाहिए। यानी कि रोड पर रोड, रोड लाइट अगर यूज की जा रही है, रोड पर पहले से स्ट्रेट लाइट है, तो आपको हाई बीम में गाड़ी नहीं चलानी भाई। हाई बीम, पहली बात तो यह है, हाई बीम में नहीं चला सकते, आपको लो बीम में गाड़ी चलानी है, पहली बात यह आप याद रखना। Use your headlight on high beam गलत हो जाएगा। Always use your headlight in low beam, option B right answer हो जाएगा। Always use hazard light, hazard light का प्रयोग नहीं कर सकते। Always use your headlights in low beam with fog lamp, fog lamp foggy, बिना फोगी कंडीशन के नहीं कर सकते भाई, तो ये भी गलत हो जाएगा, है ना। तो आप एक अच्छी रोशनी वाली सड़क पर गाड़ी चला रहे हैं तो फिर हाई बीम का प्रयोग नहीं करना, लो बीम का कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, तो यहां पर option number B right answer हो जाएगा कि आप अपनी हेडलाइट का जो प्रयोग है लो बीम के साथ में करेंगे, ठीक है, कम बीम में करें। कम बीम का मतलब है लो बीम, देखो कम है ना, अब इसको आप जो है लो बीम समझे आप, कम को लो समझे आप। प्रश्न संख्या 844 है, एंटीलॉक ब्रेकिंग सिस्टम पहियों को लॉक होने से बचाता है, इससे टायर फटने से बचाव होता है। Puncture, skid, wear, all of above. आप सभी को पता है एबीएस जो सिस्टम होता है, एबीएस का संबंध ब्रेक से संबंधित है, और ये क्या करता है, व्हील, एक तो व्हील लॉक होने से बचाता है, एक स्किड होने से बचाता है, यानी गाड़ी को फिसलने से बचाता है। तो ये दोनों काम करता है। Option number B right answer यहां पे हो जाएगा, ठीक है। तो एबीएस वाली गाड़ियों में ब्रेक को सिंगल प्रेस एबीएस, एबीएस वाली गाड़ी में सिंगल प्रेस, एस सिंगल गलत हो गया अभी, S I N G L single, single press pedal आप ब्रेक अप्लाई करते हैं, ठीक है। विदाउट एबीएस में आप मल्टीपल टाइम से मल्टीपल बार, यानी बार बार आप ब्रेक पेडल को प्रेस करके ब्रेक को अप्लाई करते हैं। ये एबीएस और विदाउट एबीएस ब्रेक को लगाने का तरीका होता है। और ये क्वेश्चन मैंने इससे पहले वाले सेशन में, सोलहवें सेशन में आपसे पूछा था और लगभग एक दो बच्चों का सही जवाब आया था, बाकी सभी ने गलत आंसर बताया था। तो बिल्कुल आप लोग जान लीजिए, एबीएस वाली गाड़ियों में आप सिंगल प्रेस से गाड़ी के ब्रेक लगा सकते हैं, लेकिन विदाउट एबीएस वाली गाड़ियों में आपको ब्रेक पेडल को बार बार दबाना पड़ता है, तब गाड़ी, गाड़ी की ब्रेक है वो काम करते हैं। While travelling over motorway at night with other vehicles just ahead, better the switched on light should be. रात में मोटर मार्ग पर आगे अन्य वाहनों के साथ यात्रा करते समय स्विच ऑन लाइटें बेहतर होनी चाहिए। Hazard warning light, low beam headlight, high beam headlight, parking light. आप सभी को पता होगा जब आप मतलब कि कहां पे मतलब इसमें कुछ है switch on while travelling over motorway at night other vehicles just ahead better than switch on lights should be. यानी आप किसी व्हीकल के पीछे चल रहे हैं और आपके सामने कोई दूसरे व्हीकल चल रहे हैं तो आपको अपनी गाड़ी की जो स्विच लाइटें होती है उनको स्विच करनी चाहिए। तो हेडलाइट को आगे अगर कोई व्हीकल चल रहा है तो आपको उसके पीछे रहना है, तो हाई बीम का प्रयोग नहीं करेंगे, आप लो बीम का प्रयोग करेंगे, लो बीम, ठीक है। इसमें हो जाएगा हाँ low beam, option number B right answer हो जाएगा। अभी आप किसी गाड़ी के पीछे अगर चल रहे हैं ना तो लो बीम आपको यूज करनी है। अभी हजार्ड लाइट तो केवल खतरे की स्थिति में करनी है, अदरवाइज नहीं करनी। हाई बीम का प्रयोग आप सीधे रास्ते पर अगर 300-400 मीटर तक आपको देखना है और सामने का रास्ता क्लियर है, कोई व्हीकल सामने नहीं है, आप ओवरटेक नहीं कर रहे हैं, तो उसके पीछे आपको लो बीम का प्रयोग करना है। एक साइकिल चालक दाएं मुड़ने या सड़क के केंद्र की ओर जाने का संकेत दे रहा है, आपको ऐसा करना चाहिए। अगर आप वो साइकिल वाला जो है लेफ्ट में चल रहा है, राइट में जा रहा है, या राइट में चल रहा है लेफ्ट में जा रहा है, तो आपको क्या करना चाहिए? यानी कि साइकिल वाला अगर केंद्र में या राइट में मुड़ने का कह रहा है तो आप लेफ्ट में जाइए, है ना, लेफ्ट से, लेफ्ट से ओवरटेक, लेफ्ट से आप ओवरटेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर बाईं ओर से ओवरटेक करें, ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि साइकिल वाला ऑलरेडी राइट में जाने के लिए संकेत दे रहा है, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। ड्राइविंग एट हाई स्पीड, तेज गति से गाड़ी चलाना क्या हो सकता है? आपको बेहतर ईंधन दक्षता प्रदान हो सकती है, गलत हो जाएगा। अपनी यात्रा के लिए कम समय ले, समय बच जाएगा, गलत बात है। खतरे पर प्रतिक्रिया करने का समय कम कर देगा। कोई भी अगर रिस्क होगी तो आप जब कोई एक्शन लेंगे तो उसमें आपके पास समय कम होगा, क्योंकि वो घटना तुरंत घटित हो जाएगी। यानी reduces time to react to hazard, किसी भी खतरे को आप भांपेंगे इतने में एक्सीडेंट हो जाएगा और आ, जो आपकी गाड़ी है वो डैमेज हो जाएगी, एक्सीडेंटल में डेथ भी हो सकती है, इंजर्ड भी हो सकते हैं। तो option number C right answer हो जाएगा, ड्राइविंग हाई स्पीड पर नहीं करनी चाहिए।
अगला प्रश्न, वाइल ड्राइविंग अवॉइड, ड्राइविंग करते समय आपको किन बातों से परहेज करना चाहिए, किन चीजों को छोड़ना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए? यातायात नियमों का पालन करना, इसको आप अवॉइड नहीं कर सकते भाई। अन्य ड्राइवर के गलत व्यवहार पर प्रतिक्रिया करना, दूसरे ड्राइवरों के जो है यहाँ पर कोई अगर कुछ करता है तो आप उसको जवाब देंगे, लड़ेंगे, भिड़ेंगे, उससे टक्कर लेंगे, ये काम गलत है भाई। यही option number B right answer हो जाएगा। डैशबोर्ड गेज का अवलोकन करना, उपरोक्त में से कोई नहीं, तो ये तीनों नहीं है। Option number B right answer हो जाएगा कि आपको ड्राइविंग करते समय किस बात से आपको जो है यहाँ पर बचना चाहिए, दूसरे ड्राइवरों से लड़ना नहीं चाहिए, ये ऑप्शन नंबर बी कह रहा है, यानी दूसरे ड्राइवरों के साथ में गलत व्यवहार नहीं करना चाहिए, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा। The continuous yellow line in the centre of the road means, सड़क के बीच में बीचों बीच लगातार पीली लाइन है, येलो येलो कंटिन्यूअस लाइन है, C O N T I N U E S continuous, yellow continuous line है, तो आपको इसको कभी भी पार नहीं करना, don't overtake, do not overtake, आप इस लाइन को पार नहीं कर सकते, आप इस लाइन को ओवरटेक यानी ऊपर से नहीं जा सकते। Option number B right answer हो जाएगा, है ना। तो यहां पर 850 नंबर क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। When you approach a bridge you should, जब आप किसी पुल के पास पहुंचते हैं तो आपको क्या करना चाहिए? Slow down and do not overtake, धीरे करना चाहिए और ओवरटेक नहीं करना चाहिए, बात तो ठीक है। बिवेयर ऑफ पेडेस्ट्रियंस, पैदल चलने वालों से सावधान रहें, काम तो ये भी ठीक है। हेडलाइट चालू करें, ब्रिज पर हेडलाइट से कोई मतलब नहीं है। तेजी से आगे बढ़े, ओवरटेक ना करें, ये भी गलत है। तेजी नहीं चलानी आपको, जो ब्रिज के ऊपर स्लो डाउन एंड ओवरटेक से बचना चाहिए, ठीक है। तो option number A right answer हो जाएगा बी की बजाय, ठीक है। पैदल चलने वालों को से तो सावधान आपको हमेशा सब जगह रहना ही चाहिए, है ना। तो वैसे भी देखा जाए तो ब्रिज होगा, ब्रिज के ऊपर पेडेस्ट्रियन यहाँ पे नहीं होगा, यानी पैदल यात्री के लिए सड़क पार का कोई यहाँ पे नहीं होता भी ब्रिज के ऊपर, बाकी सब जगह होता है, ब्रिज के ऊपर जो पैदल पार पथ नहीं होता, ठीक है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अच्छा, तो प्रश्न यहाँ पे 801 से 850 तक कंप्लीट हो चुके हैं, 801 से 850। दोस्तों यहाँ पर ये जो प्रश्न है आज हमने देखे हैं, मुझे पता है आप सभी देख पा रहे होंगे कि इन क्वेश्चंस को जब हम पढ़ते हैं हमें लगता है यार ये तो एकदम बेसिक क्वेश्चन है और एकदम सरल है, इनका जवाब तो हम आसानी से दे सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। सबसे ज्यादा गलत होने की संभावना भी ऐसे ही क्वेश्चंस की होती है, इसीलिए इन क्वेश्चंस पर हमारी चर्चा परिचर्चा होनी अति आवश्यक होती है। तो आप लोगों को इन क्वेश्चंस को थोड़ा सा ध्यान से देख लेना चाहिए ताकि आगे जब एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं तो कोई गड़बड़ यहां पर न हो। हमने हालांकि जो जितने सरल प्रश्न है उतना ही हमने थोड़ा सा कम समय में इनको करवाने का जो है यहाँ पे प्रयास किया है। तो आपको किसी भी प्रकार की चिंता नहीं करनी है, आपको लगातार अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखना है। और यहां पर आप देख पा रहे हैं, मैं बताना चाहूंगा लेटेस्ट हमारा उत्तराखंड वाहन चालक भर्ती के लिए कोर्स है वो स्टार्ट हो चुका है, ऑनलाइन कोर्स है, घर बैठे तैयारी करें। आपको Study8home ऐप के ऊपर जाके इस कोर्स को ज्वाइन करके पढ़ाई स्टार्ट करनी है। दो महीने का मात्र टाइम बचा है, तो तुरंत आज ही आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करके ज्वाइन कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज करें या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक दे रखा है, उस ऐप को डाउनलोड करें और कोर्स को ज्वाइन करें। इसके अलावा अगर आप ड्राइवर एग्जाम के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, वो भारत में चाहे कोई सा भी एग्जाम हो, सभी एग्जाम्स के लिए हमने एक ऑल इन वन पैक तैयार कर रखा है। ये ऑलरेडी पहले से चल रहा है, तो आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें भी कंप्लीट बेस्ट कंटेंट आपके लिए मैंने तैयार किया है और हमने आप लोगों के लिए बेस्ट ई बुक्स तैयार करी है। थ्योरी बुक है, पीवाईक्यूज है, पुरानी भर्तियों के पेपर, ऑनलाइन टेस्ट सुविधा भी आप लोगों के लिए करी है। तो आप बिल्कुल हमें फॉलो करके हमें ज्वाइन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, कोई भी क्वेरी, कोई भी अगर गड़बड़ आपको लगती है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ताकि हम उस प्रॉब्लम को नेक्स्ट सेशन में जरूर रिजॉल्व करेंगे। अगर आपको लगता है कि इस सेशन में किसी क्वेश्चन का जवाब गलत है तो आप तुरंत कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ताकि हम उस पर्सन को अगले सेशन में दोबारा से डिस्कशन कर सकें। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार, thank you so much, Vande Mataram, Bharat माता की जय हो।